नमस्कार। योगक्षेमम वहाम्यहम, ये मोटो है एक कंपनी का, लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन इंडिया की एक कंपनी जिसका एसेट अंडर मैनेजमेंट यानी कि जितना पैसा उसके पास है जिसका वो मैनेजमेंट करती है, लोग इंश्योरेंस कराते हैं, पैसा आता है उसको वो मैनेज करता है, वो वो जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है LIC का, वो पाकिस्तान की पूरी GDP से डेढ़ गुना है। ये आंकड़े अभी आए हैं और ये भी पता लगा है कि इसके जो इसके पास जो एसेट अंडर मैनेजमेंट है ये है four hundred and sixty three billion dollars, चार सौ तिरसठ बिलियन Dollars. पाकिस्तान की GDP जो है वो 280 बिलियन Dollars है, उससे डेढ़ गुना। और इनफैक्ट ये जो पैसा है, ये जो LIC का एसेट बेस है, ये इंडिया की GDP का भी 18% बनता है। लेकिन इनफैक्ट अगर बात करें कि LIC का ये जो एसेट बेस है ये वर्ल्ड की कई इकोनॉमी से ज़्यादा है, लेकिन पाकिस्तान की GDP में स्पेसिफिकली इसलिए बोल रहा हूँ कि पाकिस्तान इंडिया से कंपैरिजन करता है बार बार, एक कंपनी इंडिया की उसका एसेट बेस इससे ज़्यादा है। अगर LIC का पैसा पाकिस्तान को दे दिया जाए तो उसके सारे कर्जे खत्म हो सकते हैं। पैंसठ साल से जो ये योगक्षेमम वहाम्यहम, ये योगक्षेमम वहाम्यहम की भी कहानी है। ये कृष्ण भगवान ने गीता में बोला था ये सेंटेंस, और इसका मतलब ये है कि जिनको मुझ पर फेथ है, मुझ पर विश्वास है, मैं उनका उनका ख्याल मैं रखता हूँ, उनका पूरा अच्छा, उनका ठीक से रख रख रखाव मेरा काम है। यही बात पकड़ी LIC ने। LIC ने भी बोला कि आपकी लाइफ की इंश्योरेंस हम करेंगे, योगक्षेमम वहाम्यहम साथ में। आ, ये पैंसठ साल से ये जो एसेट बेस बनाया है LIC ने, इसमें इसका इसका ये वर्ल्ड की कुछ सबसे बड़ी कंपनीज में एसेट बेस में आती है। इनफैक्ट फिफ्थ लार्जेस्ट कंपनी है। और अभी अगर हम पाकिस्तान की बात करें तो पाकिस्तान के पिछले तीन साल में 35 बिलियन Dollars एक्सटर्नल डेट बढ़े हैं और इस समय पिचासी बिलियन Dollar पे उसका एक्सटर्नल डेट है, पिचासी बिलियन Dollar पे। और टोटल अगर आप कर्जा बोलें तो पाकिस्तान के ऊपर टोटल 283 बिलियन Dollars का कर्जा दिखता है सामने, एसेट्स एंड लायबिलिटीज इंटरनल और एक्सटर्नल सारा मिला के। अगर LIC पाकिस्तान के पास होती तो ये अकेली पाकिस्तान का पूरा कर्जा पे कर सकती थी, साथ में पाकिस्तान को चलाने के लिए पैसा दे सकती थी। पाकिस्तान का जो इस साल का बजट था वो 45 बिलियन Dollar था और साथ में 8 बिलियन Dollar उसका अपना आ, क्या बोलते हैं उसे डिफेंस बजट था, वही 45 बिलियन Dollar में ही आ रहा था वो, और कर्जा वगैरह जो मिला के उसके ऊपर जा रहा था वो। जहाँ तक बात ये कि पाकिस्तानी रुपी की जो हालत थी वो आज से तीन साल पहले एक सौ तेईस रुपये पे होती थी और आज वो एक सौ 77 रुपये क्रॉस कर चुकी है। ये पूरा का पूरा हुआ क्यों? क्योंकि पाकिस्तान एक एक बिलियन Dollar और तीन बिलियन Dollar के लिए कहीं कहीं धक्के खा रहा है, सऊदी अरेबिया से मांग रहा है या वर्ल्ड बैंक के बाहर बैठा है। लेकिन LIC अकेली इस पूरे कर्जे को और पाकिस्तान की पूरी GDP को और पाकिस्तान के पूरे कर्जे को, के पूरे खर्चे को, यानी कि बजट को, सबको समेट लिया जाए तब भी LIC का एसेट बेस जो है, AUM, asset and management है, वो उससे ज़्यादा बनता है। सिर्फ एक कंपनी इंडिया की, बाकी कंपनीज की बात ही नहीं करनी है, बाकी कंपनीज का बात बहुत दूर है। तो ये ये खबर थी। और LIC जो है वो अब जो है इंडिया की, इनफैक्ट शुरुआत से इंडिया की सबसे पावरफुल कंपनीज में से एक रही है when it comes to asset management. और पूरा म्यूचुअल फंड मार्केट भी उसके इर्द गिर्द कहीं नहीं आता, पूरा मार्केट मिला के। लेकिन LIC जो है वो इनफैक्ट गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है, लेकिन LIC की एक बात ये कि ये इससे पहले भी ज़्यादा हो रहा था, लेकिन आज के आंकड़े ये बताते हैं, अभी हाल के जो आंकड़े हैं वो ये बताते हैं कि पाकिस्तान की पूरी GDP से अगर डेढ़ गुना हमारी एक कंपनी एसेट मैनेजमेंट में रखती है तो क्या हमारी इकोनॉमी की स्टेट है। और पाकिस्तान वाले बोलते हैं कि इंडियन इकोनॉमी गिर रही है, ख़राब हो रही है, पोजीशन ख़राब है। तो ये इनफैक्ट चाइना की भी कोई कंपनी इतने एसेट अंडर मैनेजमेंट नहीं रखती है। ये वर्ल्ड की फिफ्थ लार्जेस्ट कंपनी है और ज़्यादातर कंपनी बाहरी बाहर की हैं। चाइना की भी कोई ऐसी ऐसी एसेट मैनेजमेंट वाली कंपनी हमें आज तक दिखी नहीं है, लेकिन हो सकता है मेरी निगाहों में ना हो, लेकिन फैक्ट is कि LIC जो है वो इतने सालों से काम कर रही है और वो उसका जो उसका जो परफॉर्मेंस है वो सुपर्ब रहा है। तो ये ये LIC का एसेट मैनेजमेंट बेस देखने के बाद तो पाकिस्तान को ज़रूर शर्म आनी चाहिए कि वो लड़ना किससे चाहता है। अगर इंडिया से वो कश्मीर का राग ना गाए, 370 का ना गाए, तो वो तीन बिलियन Dollar तो LIC से ही ले सकता था। इंडिया गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की ज़रूरत नहीं थी, तीन बिलियन Dollar तो LIC ही दे देती उसको। खैर एनीवेज पाकिस्तान की अपनी मर्ज़ी है, वो उसको 370 ज़्यादा प्यारा है तो वो 370 देख ले और जा कर के कहीं से वो कर्जा मांग ले जहाँ से उसे मिलता हो। सऊदी अरेबिया तो देने के मूड में नहीं था जो डेफर्ड पेमेंट्स का था, और आईएमएफ तो कतई नहीं दे रहा है। आईएमएफ ने तो जो कर्जे जो शर्तें लगाई हैं उनको मिनी बजट में लगाया है, और उसको शौकत तरीन जो उनके फाइनेंस मिनिस्टर बड़े ही दुख के साथ उन्होंने बताया कि हमें डिक्टेट किया जा रहा है तीन बिलियन Dollars के लिए सिर्फ। इसके इस कंपनी के अकेले एसेट्स साढ़े चार सौ से ऊपर जा रहे हैं। ज़मीन आसमान का फ़र्क है इंडिया की एक कंपनी में और पाकिस्तान के एसेट्स में और पाकिस्तान की जो पूरी सिचुएशन है उसमें। इसी के साथ एक और खबर के साथ फिर हाजिर होंगे। नमस्कार, जय हिंद।